हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान विश्वविद्यालय यूजी कोर्सेज का जो न्यू सेशन है, सेशन 2021-22, उसमें आपकी जो परीक्षाएं हैं, आपके जो परीक्षा फॉर्म है वो कब से भरे जाएंगे, रेगुलर के, नॉन कॉलेज के। तो यहाँ पर यूजी कोर्सेज के काफ़ी कमेंट आ रहे हैं सभी विद्यार्थियों के जो बीए बीएससी बीकॉम में हैं, first year, second year, final year. तो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो आपका न्यू सेशन है उसका शेड्यूल क्या रह सकता है, आपके परीक्षा फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, इसके अलावा आपकी एग्जाम कब तक हो सकती है, तो इस पर हम चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो में आप बने रहें, एंड तक वीडियो को देखते रहें। और जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी को पता है कि अभी तक आपका सेशन बिल्कुल ठीक चल रहा है, वैसे थोड़ा लेट हो चुका है लेकिन पढ़ाई आपकी स्टार्ट हो गई है। जो यूजी फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी हैं, बीए बीएससी बीकॉम के, उनकी पढ़ाई चालू हो चुकी है। जो बच्चे सेकंड ईयर में हो गए हैं उनकी भी पढ़ाई चल रही है, और जो बच्चे सेकंड ईयर से फाइनल ईयर में हो चुके हैं उनकी भी पढ़ाई चालू हो गई है। तो मतलब नए सेशन की आप तैयारी स्टार्ट कर दी है आप सभी ने। जो लास्ट सेशन की आपकी एग्जाम है वो कंप्लीट हो चुकी है, लगभग सभी के रिजल्ट आ चुके हैं। तो नए सेशन के कमेंट आने शुरू हो गए हैं सभी विद्यार्थियों के, चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट हैं चाहे वो प्राइवेट हैं। बहुत ज़्यादा जो कमेंट आ रहे हैं वो प्राइवेट स्टूडेंट के आ रहे हैं कि सर इस सेशन के अंदर एग्जाम फॉर्म कब से भरे जाएंगे, हम जो हैं यूजी सेकंड ईयर के यानी बीए सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं, बीए फाइनल ईयर के हैं, बीएससी फर्स्ट ईयर के हैं, ऐसे बहुत ज़्यादा कॉमेंट आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा, अभी जो कंडीशन है अभी बिल्कुल ठीक है सब कुछ। अगर ऐसा ही चलता रहा, सेशन ऐसा ही चलता रहा तो आपकी एग्जाम और आपकी जो परीक्षा फॉर्म है वो समय अनुसार ही आपके तय होंगे। नहीं तो अगर कोविड आ जाता है बीच में लास्ट सेशन की तरह तो फिर पूरा सेशन जो है वापस से पूरा रिशेड्यूल हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा ही चलता रहा सब कुछ जो अभी हो रहा है, आपकी समय पर एग्जाम हो रही है, समय पर जो आपका लास्ट सेशन की एग्जाम हुई और अभी आपकी पढ़ाई भी स्टार्ट हो चुकी है, एडमिशन कंप्लीट हो चुके हैं, तो ऐसा ही चलता रहा तो जो मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि इसी समय पर आपके परीक्षा फॉर्म भरे जाएंगे, इसी समय पर आपकी एग्जाम हो सकती है, वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं पहला पॉइंट जो है हमारा इस वीडियो का। तो पहला पॉइंट है परीक्षा फॉर्म। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं सर हम रेगुलर विद्यार्थी हैं, हम प्राइवेट हैं। तो यहाँ पर हम बत, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके जो परीक्षा फॉर्म है यूजी कोर्सेज के first year, second year, final year के, बीए बीएससी बीकॉम के, रेगुलर नॉन कॉलेज दोनों के साथ में ही भरे जाते हैं भाई। तो यहाँ पर आपके यूजी कोर्सेज की एग्जाम के जो ऑनलाइन आवेदन है, अगर वो आपके जनवरी एंड या फरवरी स्टार्टिंग से स्टार्ट होते हैं तो लगभग एक महीने आपके फॉर्म की प्रक्रिया चलेगी और मार्च के फर्स्ट वीक तक ये रहेंगे आपके। अगर यहाँ पर फॉर्म निकल जाते हैं और जितना लेट होगा उतना ही आगे बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि एक महीने तो जो फॉर्म की प्रक्रिया है वो चलती है और डेट एक्सटेंड भी हो जाती है, जो विद्यार्थी रह जाते हैं उनसे फॉर्म भी भरवाए जाते हैं। तो लगभग एक महीने आपकी प्रक्रिया चलती है। तो मार्च मान लीजिए आप, मार्च तक अगर आपके एग्जाम फॉर्म भरे जाते हैं तो अब आपकी जो एग्जाम वो कब तक हो सकती है, तो एग्जाम का भी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले सबसे बड़ा जो डाउट है आपका, वो डाउट है कि सर परीक्षा पैटर्न क्या रहेगा इस सेशन का और सिलेबस क्या रहेगा। पहली बात करते हैं सिलेबस पर। वैसे अभी तक इस सेशन का सिलेबस अपलोड नहीं हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट पर, अगर आप जाके चेक करेंगे, काफी कमेंट भी आए इस टॉपिक पर भी कि सर सिलेबस कहाँ है इस बार का, बीएड का सिलेबस कहाँ है, बीएससी का कहाँ पर है, बीकॉम का कहाँ पर है। तो अभी यूजी कोर्सेज और पीजी कोर्सेज किसी का भी सेशन 2021-22 बाईस का जो सिलेबस है वो अपलोड नहीं हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट पर। और अगर सिलेबस अपलोड होता भी है तो वो सिलेबस आपका कंप्लीट होगा 100%। जो पहले से होता आ रहा है सभी सेशन के अंदर जो आपका सिलेबस था वो 100% था। लास्ट सेशन में भी सिलेबस तो 100% था, लेकिन अटेम्प्ट आपको 50% करने के लिए बोला गया था। तो सिलेबस की बात करें तो सिलेबस तो पूरा ही है कंप्लीट। अगर आपकी पांच यूनिट है तो पांच यूनिट ही आपको पढ़नी है, तो पढ़ाई तो आपको पूरे कंप्लीट सिलेबस की करनी है और आप कर भी रहे होंगे। अब हम बात करते हैं परीक्षा पैटर्न, क्योंकि परीक्षा पैटर्न ही लास्ट सेशन के अंदर बदला था, तो क्या इस सेशन में भी परीक्षा पैटर्न बदलेगा? क्योंकि परीक्षा तो लेट होगी भाई, क्योंकि जो सामान्य अगर हम देखें तो मार्च से ही परीक्षा स्टार्ट हो जाती है, तो मई से स्टार्ट हो रही है, थोड़ा बहुत तो चेंज हो सकता है। मैं कंफर्मेशन नहीं दे रहा हूं, इसीलिए मैंने यहाँ पर स्टार भी लगाया कि कोई एक अनुमान बता रहा हूं मैं, जो सेशन है उसके हिसाब से अनुमानित बता रहा हूं मैं, लास्ट सेशन के हिसाब से बता रहा हूं। तो परीक्षा पैटर्न में बदलाव हो सकता है, बट किस प्रकार से होगा ये जब परीक्षा पैटर्न जारी होगा उसी समय हमें पता लगेगा। 50% अटेम्प्ट वाला यहाँ पर जो है रहेगा या कुछ और चेंज होगा, बट चेंज होगा, इतना लग रहा है कि चेंज होना चाहिए क्योंकि समय कम है। जो नॉर्मल जो एक ईयर में आपको समय मिलते हैं परीक्षा के लिए उतने नहीं मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं आपकी परीक्षा माह कि परीक्षा माह आपकी परीक्षा कब तक हो सकती है। जो आपका सबसे बड़ा प्रश्न है कि इस सेशन में परीक्षाएं कब तक होंगी। तो भाई परीक्षाएं अगर जिस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं पूरे वीडियो के अंदर कि इस टाइम से लेकर इस टाइम तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे, ये आपका पैटर्न रह सकता है। तो अब आपकी जो एग्जाम है वो मई में, मई स्टार्टिंग में आपकी एग्जाम होने के आसार नजर आ रहे हैं। तो यहां पर मैं आपको एक अनुमानित तिथि बता रहा हूं कि मई स्टार्टिंग में आपकी एग्जाम हो सकती है यूजी सभी कोर्सेज की, चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट हो चाहे वो प्राइवेट के हो। और आपका टाइम टेबल कब तक आ सकता है, क्योंकि टाइम टेबल के हिसाब से बच्चे पढ़ते हैं, तो भाई टाइम टेबल कब तक जारी होगा, तो आपकी एग्जाम डेट से ठीक 15-20 दिन पहले आपका जो टाइम टेबल है यानी मिड अप्रैल तक आपका टाइम टेबल जारी हो जाएगा। तो परिस्थितियां सामान्य रही, कोई भी अवरोध उत्पन्न नहीं हुआ इस सेशन के अंदर, पढ़ाई आपकी ऐसे ही चलती रही, तो जो समय सारणी मैं आपको बता रहा हूं यही शेड्यूल रहने वाला है। तो आप अपनी कॉलेज की पढ़ाई के साथ में अगर तैयारी कर रहे हैं किसी भी कंपटीशन एग्जाम की, अगर आप SSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें बहुत सारी एग्जाम होती हैं आपकी CGL, CHSL, CPO, GD exam, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy पर आप जुड़ सकते हैं। वहां पर रेगुलर क्लासेज होती हैं, प्लस क्लासेज भी होती हैं, free classes भी होती हैं, और वहां पर मैं प्लस एजुकेटर हूं तो मेरी रेगुलर वहां पर रोजाना क्लासेज हो रही हैं, तो आप लोग ज्वाइन कर पाएंगे। ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अगर आप नए हैं, अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है, तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा Unacademy का। और डाउनलोड करने के बाद में आप क्या करें, आप उसको रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से, और उसके बाद में ईमेल आईडी से रजिस्टर कर लें। उसको करने के बाद आप एस, जो कैटेगरी है वो सिलेक्ट करें, SSC नॉन टेक्निकल कैटेगरी आप सिलेक्ट करनी है। सिलेक्ट करने के बाद में आप आ, मेरा नाम सर्च कर सकते हैं अरविंद कुंडारा, और नाम सर्च करने के बाद आप मुझे फॉलो कर लीजिए, जिससे कि मेरी जितनी भी क्लासेज होती हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो अभी मेरी आठ बजे क्लास होने वाली है, उसमें आप लोग जरूर जुड़े, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी।
और इसके अलावा अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं तो आपसे एक इनवाइट कोड मांग सकता है और इनवाइट कोड आपको लगाना है genuine ten, G E N U I N E ten अगर आप लगाते हो तो फिर ही आपकी जो क्लास है वो इनरोल हो जाएगी। अपकमिंग क्लासेस के लिए आप मुझे जरूर फॉलो करें। धन्यवाद। थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी यही रहेगा। तो आपकी जो एग्जाम है वो मई आप टारगेट मानकर तैयारी करना स्टार्ट कर दें और आप कर भी रहे होंगे। साथ ही आपका ये कैलेंडर रह सकता है यूजी कोर्सेज सेशन 2021-22 का। और इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।